नमस्कार दोस्तों, मैं विजय कसाना DIGITAL FREE SHIKSHA के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा जो बड़ा धमाका किया गया है, इस धमाके की गूंज हरियाणा के कोने-कोने तक पहुंच गई है। आप सबको भी पता होगा, जो इस समय हरियाणा में एक ही बात हो रही है, बिना पर्ची बिना खर्ची मेहनत करने वाले युवा को उस मेहनत का फल मिला है। इन सब के बीच HSSC Chairman हिम्मत सिंह जी के द्वारा युवाओं को संदेश भी दिया गया, एक नया नोटिस भी आया है और एचएसएससी ने वास्तव में इतिहास रचा है। साथियों, इन सब बातों के ऊपर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले आपका किस भर्ती के लिए सिलेक्शन हुआ है या फिर अगर कोई साथी एक दो नंबर से रह गया है, वो सभी साथी कमेंट सेक्शन में मैसेज जरूर करें। आपका सिलेक्शन हुआ है तो किस पोस्ट के लिए सिलेक्शन हुआ है उसका नाम आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें और वीडियो को लाइक करना तो बनता ही है। अब बात करते हैं साथियों, एक तो पहले एचएसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर चलते हैं, जहां के जहां पर ये नोटिस साथियों जो जारी हुआ है, एक मिनट, पब्लिक सेक्शन में ये नोटिस आया है। आपको पता है कल इस समय साइट की क्या हालत बनी हुई थी वो आप सबको पता है। ये नोटिस तो कल का आया हुआ है, लेकिन इस नोटिस के बारे में, क्योंकि कल तो ये नोटिस डाउनलोड ही नहीं हो पाया था। ग्रुप सी और ग्रुप डी पोस्ट के लिए नोटिस है साथियों। इसमें बताया गया है कि जो कमीशन की तरफ से स्पेशल कमेटी, जो ग्रीवेंस कमेटी है, वो बनाई गई है और आपकी जो भी समस्याएं हैं वो सुनी जाएंगी। यानी कि साथियों, कोई भी कैंडिडेट है, अगर उसको कोई दिक्कत है या उसका रिजल्ट में नाम नहीं आया है, उसके नंबर ज़्यादा बढ़ रहे हैं, जो भी समस्या है वो एक तो ग्रीवेंस लगाए। दूसरी बात यह है कि कोर्ट में जाने की बजाय अगर आपको यही समाधान मिल जाए तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है। तो एक बड़ा अच्छा स्टेप है जिसके बारे में नोटिस जारी किया गया है। और बात करें तो चेयरमैन साहब ने कुछ और भी अच्छे स्टेप उठाए हैं साथियों, उनकी प्रशंसा करना बेहद ज़रूरी है। एक तो कल रात रिजल्ट आने के बाद जो जो समस्याएं थी उन समस्याओं के बारे में लगातार चेयरमैन साहब अवगत कर, कराते रहे। और चाहे वो ये देखिए फार्मासिस्ट वाले भर्ती की बात करें, जो इसमें अभ्यर्थियों को जो परेशानी आई थी उस परेशानी के बारे में भी तुरंत कहा है कि अगर आपकी परेशानी सही है तो उसको देखा जाएगा और सही अगर वास्तव में परेशानी निकली तो उसको दुरुस्त भी किया जाएगा। लेकिन एक नई पहल चेयरमैन साहब ने शुरू की है, उसका लिंक भी हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे टेलीग्राम चैनल पर। लेकिन क्या कहा है चेयरमैन साहब ने वो सुनिएगा जरूर साथियों, सुनने लायक बात है और ये बहुत अच्छा स्टेप है भविष्य के लिए। प्रिय अभ्यर्थियों, कल चयनित हुए तेईस हजार आठ सौ उनासी उम्मीदवारों के परिणाम को लेकर हम एक सर्वे करना चाह रहे हैं। यानी कि एक सर्वे की बात चेयरमैन साहब कह रहे हैं, जिससे हमको यह पता चल सके कि कितने गरीब बच्चों को उनके योग्यता के अनुसार उनके घर में पहली नौकरी मिली है। यानी कि साथियों, सबसे बड़ी बात यह, योग्यता के अनुसार तो नौकरी मिली है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन चेयरमैन साहब वो सर्वे करना चाह रहे हैं कि किसी के घर में पहली नौकरी है, कितने गरीब बच्चों को उनके मेहनत का परिणाम मिला है। यानी कि पहली नौकरी उनके घर में आई है, सरकारी नौकरी का खाता खुला है मान लेते हैं उनके घर में, उनका सर्वे करने की बात कर रहे हैं। और इससे होगा क्या, जिससे आने वाले समय में अधिक से अधिक बच्चों को प्रेरणा मिल सके और भविष्य में अधिक से अधिक बच्चे मेहनत करके चयनित हो सकें, अपने राज्य और देश का नाम रोशन कर सकें। यदि आप लोग इस फॉर्म को भरकर हमारे द्वारा किए जा रहे सर्वे में सहयोग कर सकते हैं तो फॉर्म का लिंक भी नीचे दिया गया है। ये लिंक हम आपको टेलीग्राम चैनल पर साथियों प्रोवाइड करवा देंगे। इसके अलावा आपने वो वीडियो भी देखे होंगे जब चेयरमैन साहब एक गांव के पचपन बच्चे सेलेक्ट हुए हैं, उनके पास कॉल भी करते हैं। तो ये बहुत ही बेहतरीन दृश्य है साथियों। लोकतंत्र का इससे बड़ा दृश्य नहीं हो सकता। पारदर्शी तरीके से अगर कोई कार्य कर रहा है तो डंके की चोट पर उसकी सराहना करनी भी चाहिए। अब इनकी जल्द ही ज्वाइनिंग भी हो जाएगी और इतनी बड़ी संख्या में हरियाणा के इतिहास में पहली बार भर्ती हो रही है साथियों, इत, इतनी बड़ी संख्या में। काफी समय से भर्तियों को लेकर जो नेगेटिविटी चली हुई थी, एकदम से पॉजिटिविटी का माहौल हरियाणा में इतना इतना ज्यादा हो गया है, आप सोच भी नहीं सकते। हर कैंडिडेट के मन के या हर कैंडिडेट के मन में तो है ही है, मुंह पर एक ही बात चल रही है कि वास्तव में मेहनत करने वाला कैंडिडेट ही सिलेक्ट हुआ है। कोई पर्ची नहीं चली, कोई खर्ची नहीं चली, और आखिरकार इस सरकार में हो तो रहा है यही कि मेहनत करने वाले को उसकी मेहनत का फल मिल रहा है। उम्मीद करते हैं अगर आपका इसमें सिलेक्शन हुआ है तो आपके लिए बधाई, और नहीं हुआ है तो आप मेहनत करके अगली भर्ती में सिलेक्शन पा सकते हैं, क्योंकि अगले आने वाले समय में और भी बड़ी भर्तियां होने वाली हैं और जल्दी ही नया सीईटी लेने का भी ऐलान हो चुका है। जो भी अपडेट होगी, लगातार भर्तियों से रिलेटेड अपडेट आप तक पहुंचाते रहेंगे। धन्यवाद।